हेलो एंड वेलकम गाइस, स्वागत है आपका अपने इस यूट्यूब चैनल पे। तो आज हम लोग बात करेंगे कि how to link your phone to your PC, मतलब Android phone को हम लोग एक अपने Windows पे कैसे link करें। तो जैसा कि आप लोग ये देख पा रहे हो, your phone करके आपके pc में एक software होगा, ठीक है। और अगर नहीं है तो आप क्या कहते हैं, Microsoft के ऐप स्टोर पे जाके आप इसे डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। तो इसे डाउनलोड करने के बाद क्या करना है कि इसे एज इट इज़ छोड़ देना, आपको जाना है सीधे अपने phone पे। तो देखो चलो चलते हैं।
तो देखो इसके लिए आपको करना क्या है, आप देख सकते हो मेरे सेकंड रो पे यहाँ पे एक link to Windows करके ऑप्शन है, ठीक है। इसको आपको ऑन कर देना है, ठीक है। तो इसे मैंने छुआ, ये ऑन हो गया, ठीक है। अब आप इसे टैप करके रखोगे तो सीधा उसके सेटिंग्स पे चल जाओगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखो पहले से मेरा एक डेस्कटॉप कनेक्टेड है, ठीक है। तो न्यू करने के लिए आपको क्या करना है कि आपको करना है ऐड to computer, ठीक है। जैसे ही आप ऐड to computer करोगे, यहाँ पे आपके पास कुछ इस तरह के ऑप्शंस आएंगे, ठीक है। ऐसे ऐसे ऑप्शंस आएंगे, ठीक है। फिर आप जैसे नीचे जाओगे ना, तो नीचे पे आपको यहाँ दिखेगा कि link your phone and PC, ठीक है। तो यहाँ पे आपको करना क्या है, तो यहाँ आपको link your phone and PC पे टैप करना है, ठीक है। तो टैप करने के बाद आपको जो नेक्स्ट स्टेप शो करेगा, यहाँ पे दिखा रहा है, यहाँ पे मेरा करेंटली लॉग्ड इन पे दिखा रहा है। और अगर आपको किसी और से करना है तो यहाँ पे देखो नीचे क्यू आर कोड के थ्रू ऑप्शन दिया हुआ है, ठीक है। अगर आपका Microsoft अकाउंट नहीं है तो आप Microsoft के साइट पे जाके सीधा वहाँ साइन इन छुइएगा, साइन अप छुइएगा, वहाँ पे आप जाके अपना बना सकते हो। या फिर आपका जीमेल जो है उस वो भी आप यूज़ कर सकते हो same as a Microsoft account, बस आपको उसमें पासवर्ड वगैरह नया बनाना होगा। तो इस देर यानी क्यू आर कोड पे जब आप जाओगे तो वहाँ पे आपको स्कैन करने के लिए बोलेगा, ठीक है। तो स्कैन जब करने के लिए बोलेगा, इसे छुओगे तब तब आपको स्कैन का ऑप्शन देगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो इस तरीके से स्कैन का जब ऑप्शन आएगा तो आपको pc में जो क्यू आर कोड है उसे स्कैन कर देना है।
तो अगर इस क्यू आर कोड छुए गए तो इसमें तो link नहीं दिखाया, लेकिन फर्स्ट टाइम करोगे तो आपको यही link दिखाएगा। देखो ये जो link शो कर रहा है यू आर एल बार पे, आपको ये वाली link आपको डालनी है, ठीक है। ये link डालोगे, इसके बाद आपको क्या करना है, आपको एंटर हिट कर देना है। तो इसको हिट करने के बाद देखो आपके पास क्या notification गिरेगा कि आपको your phone wants to connect to PC, ठीक। तो ये notification आएगी, तो इस पर आपको क्या करना है, ओपन करना है, ठीक है। ओपन करने के बाद देखो आपके पास जो वो आपका जो ऐप इंस्टॉल्ड हुआ था ना, तो वो देखो वो वही ओपन होने का कोशिश करेगा, ठीक है। तो ये ओपन हो जाएगी, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे देखो आपको क्या दिया हुआ है, व्हाट्स न्यू करके यहाँ पे आपका क्यू आर कोड जनरेट होगा, ठीक है। तो ये क्यू आर कोड जनरेट हो रहा है इतने देर में, तो इतने देर में आप देख लो ये क्यू आर कोड है, इसको आपको स्कैन करना है, ठीक है। आप स्कैन करोगे, इसे स्कैन करोगे, स्कैन, ठीक है, तो स्कैन करने के बाद देखो आपका प्रोसेस ये शुरू होगा, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप जाना है आपको, कंटिन्यू कंटिन्यू करना है, ठीक है। तो ये कंटिन्यू कंटिन्यू हो रहा है। तो ये सारी कुछ नोटिफिकेशन आएगी, आपको अलाउ करना है, ठीक है। जैसे कि देख सकते हो pc मेरा डिटेक्ट हो गया, एक कनेक्टेड pc भी दिखा रहा है, मेरा Microsoft अकाउंट जो है उस पर भी लॉगिन हो गया, ठीक है। तो आपको बस यहाँ पे क्या करना है कि यहाँ से अब आपको वापस से आपको pc के पास जाना है, ठीक है। तो यहाँ पे नीचे पे देखो कि आपको दिखा रहा है टर्न ऑन करने का, ठीक है। तो यहाँ पे आप टर्न ऑन कर देना, ठीक है। टर्न ऑन करने के बाद आप देखो ये सारी आपकी परमिशंस होगी। देखो ये पूरा का पूरा ऐप खुल चुका है, ठीक है। यहाँ पे देखो अगर मैं क्लिक करता हूँ, ये जो मेरा phone का नाम है वो भी आ चुका है। अब रुको मैं आपको कुछ दिखाता हूँ कि screen share करके आपको दिखाता हूँ, ठीक है। सपोज करो किधर गई, एक मिनट मैं दिखाता हूँ आपको। तो यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे है ओपन your phone screen. तो ओपन your phone screen करना, तो आपको इसके लिए करना क्या होगा कि आप सबसे मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि आपको सेम नेटवर्क पे कनेक्टेड रहना है, ठीक है। अपने mobile से हॉटस्पॉट से कनेक्ट रहोगे तो नहीं होगा, जैसा कि यहाँ पे दिखा रहा है, ठीक है। तो आपको एक जैसे किसी तीसरे phone से वाईफाई ऑन कर लेना और laptop और mobile को उसी वाईफाई से कनेक्ट करके रखना है, ठीक है। तो मैं भी चलो वही प्रोसेस करता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ। सेम नेटवर्क पे कनेक्टेड है तो ये स्टिल वर्किंग ऑन इट लिख रहा है, थोड़ी देर में ये खुल भी जाएगा, ठीक है। तो बात ये बतानी है कि अगर किसी का Android वन बेस्ड phone है तो उस पर ये software नहीं रहा होगा प्री इंस्टॉल्ड, ठीक है। तो अगर जिसके में प्री इंस्टॉल्ड ये ऐप नहीं है तो आप देख सकते हो साथ ही यहाँ पे खुल चुका है। तो जिसके में ये ऐप प्री इंस्टॉल्ड नहीं है वो उसको ये जो है ना रिडायरेक्ट कर ही देगा, ठीक है। तो आप देख सकते हो मैं आपके सामने phone भी रख देता हूँ, यहाँ पे आप देख पाओगे अपने अच्छे से, ठीक है। देखो ये phone है, ठीक है, सेम to सेम चीज़ खुल रहा है, आप इसे माउस से कंट्रोल कर सकते हो, ठीक है। तो Android वन वाला पे पहले मैं बता देता हूँ कि जिनका Android वन का है, ठीक है, उनका ऐसे नहीं होगा। तो उनको क्या करना होगा, सिंपली आपको जाके मैं स्क्रीनशॉट share कर दे रहा हूँ, वो आपको वो रिडायरेक्ट कर देगा आपको सीधा प्ले स्टोर पे, वहाँ से वो ऐप डाउनलोड हो जाएगा, उसके बाद बाकी का प्रोसेस सेम हो जाएगा। तो चलो मैं देखता हूँ कुछ प्ले करके, ठीक है। तो जैसा कि आप देख सकते हो ये सेट यहाँ पे किधर है, एम एक्स प्लेयर। ये देखो मैं सारे phone पे कहीं भी उंगली नहीं लगा रहा, सारे मैं कर्सर से ही माउस से आपको क्लिकिंग साउंड भी सुनाई दे रही होगी, ठीक है। चलो मैं ये करके दिखाता हूँ आपको। देखो आपका जो पैटर्न है वो भी सीधा ड्रॉ होगा सिंपल, ठीक है। यहाँ पे खुल गई। अब कोई सा भी एक वीडियो प्ले करके चेक कर लेता हूँ। सपोज करो ये वीडियो है, ठीक है, आप देख सकते हो पूरी की पूरी वीडियो अच्छे से प्ले हो रही है यहाँ पे, ठीक है। तो इस पर कोई कॉपीराइट इशू भी नहीं आने वाला, ये अपना ही बनाया हुआ वीडियो है, ठीक है। तो ये थी गाइस आपको process to link your Windows to your phone, ठीक है। आई होप गाइस आपको ये वीडियो पसंद आई है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then take care and.